गणपति बाबा ने दिखाया चमत्कार। रानी और उसके भाइयों के लाख कोशिश के बाद भी दिव्यम रानी को वरमाला नहीं पहना सका। एक बार फिर राधिका और दिव्यम सात जन्मों के लिए एक हो गए। राधिका के वरमाला पहनते ही गोलू भैया खुशी से फूल बरसाने लगते हैं और रानी आग की तरह दहकने लगती है। यह देखकर पंडित जी खुश हो जाते हैं, यह गणपति बाबा का चमत्कार है, वरमाला पहनना किसी को था और पहना कोई और। दिव्यम खुश हो जाता है और आरती खुद न करके ताऊ जी और कविता ताई से करवाता है। तभी सुजाता को फोन आता है, गणपति बाबा के पंडाल में जाने का न्योता मिलता है। सभी लोग पंडाल में जाने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन राधिका की सजा के कारण कोई राधिका को पंडाल में नहीं ले जाता। राधिका खुश हो जाती है और घर पे कोई नहीं होगा तो रानी के कमरे की अच्छी से तलाशी ले सकेंगे, कोई बड़ा सबूत हाथ लगा तो रानी को एक्सपोज कर दूंगा। इधर रानी अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए दोनों भाई को भड़काती है, कहती है आपका खून नहीं खोला मेरी बेइज्जती देखकर। दोनों भाई राधिका के पीछे हाथ धोकर पड़ जाते हैं। इधर घर पे कोई नहीं होता, केवल राधिका और रानी के दोनों भाई। राधिका कमरे की तलाशी ले रही होती है, तभी रानी के भाई आ जाता है और राधिका को डांटता है। राधिका हाथ जोड़कर समझाती है, देखिए नरपट जी सरपट जी, हमारी कोई रानी से दुश्मनी नहीं है। रानी दिव्यम से प्यार नहीं करती, नहीं और दिव्यम के बच्चे की मां बनने वाली है, वह सिर्फ नाटक कर रही है। यह देखिए रानी के प्रेगनेंसी रिपोर्ट, इसमें साफ साफ लिखा है रानी प्रेग्नेंट नहीं है। नरपट और सरपट को विश्वास नहीं होता। वह राधिका को कहता है तुम हमारे बहन के खिलाफ हमें भड़का रही हो छोरी, मैं तुम्हें इस घर से निकाल कर रहूंगा और रानी की शादी दिव्यम से करा कर रहूंगा। राधिका सबूत दिखाती है, हुक्का कहती है अगर रानी प्रेग्नेंट होती तो हुक्का पीती। ये देखिए नरपट जी सरपट जी, और कभी रानी को उल्टी भी नहीं हुई, इसका मतलब है रानी नाटक कर रही है। रानी ने हमारे परिवार को बहुत परेशान किया है, मैं तो बस रानी से अपने परिवार को बचाना चाहती हूँ, मेरा यकीन कीजिए। थोड़ा सा शक नरपट और सरपट को होता है, लेकिन विश्वास नहीं करता कि रानी इतनी बड़ी नाटक कर सकती है। इधर गणपति पंडाल में रानी दिव्यम को पाने के लिए सुजाता के साथ प्लान बनाती है, जिससे दिव्यम और रानी की जल्द से जल्द शादी हो जाए। दिव्यम को शक होने लगता है, माँ इतनी रानी की तरफदारी क्यों करती है, कहीं माँ रानी के साथ मिली हुई तो नहीं है ना। दिव्यम रानी और माँ पर गोलू भैया को नजर बनाए रखने के लिए कहते हैं। गोलू भैया दिव्यम की बात मानकर रानी पे नजर बनाए रखने लगता है। गोलू भैया सोचता है जल्द से जल्द इस नरपट और सरपट से छुटकारा मिले तो घर में शांति आए। इन दोनों की वजह से मेरी बहन राधिका कितनी कष्ट उठा रही है, मैं कुछ कर भी नहीं पा रहा हूँ, यही सही मौका है राधिका को साथ देने का। इधर राधिका के हाथ बहुत बड़ा सबूत लग जाता है, जिससे पूरे परिवार को यकीन हो जाता है रानी कितनी बड़ी नौटंकी बाज है। फिर से राधिका बनेगी बेस्ट बहू। दिव्यम राधिका को गले लगा लेगा, रानी बेनकाब होगी, नरपट सरपट सभी के सामने माफी मांगेगा, राधिका को अपनी बहन बना लेगा। ऐसी और अपडेट के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।